जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं अमरेंद्र श्रीवास्तव आप सभी का आपके अपने परिवार Exampur में स्वागत करता हूं। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। किससे क्रांति बच्चों? तो कलम से क्रांति। आज हम लोग बच्चों इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा नंबर दिलाएगा। मतलब हिस्ट्री में बड़ा दिक्कत होता है, क्या पढ़े क्या ना पढ़े, तो जो टॉपिक बता रहे इतना तो मिनिमम आपको करके जाना है, मैक्सिमम की तो कोई लिमिट है ही नहीं। इतना चीजें आपको रिवाइज करके और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एरिया जहां से लगभग क्वेश्चन आपका रहता ही रहता है। तो चलिए बिना डिले किए हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, फादर ऑफ हिस्ट्री किसे कहते हैं? हेरोडोटस को कहते हैं। बिना इनके नाम लिए भाई हिस्ट्री के आगे के टॉपिक पे चर्चा कैसे हो सकती है? तो इतिहास के पिता कौन कहे जाते हैं? हेरोडोटस। ठीक, चलिए अब देखो एंशिएंट हिस्ट्री के बहुत सारे टॉपिक है। क्या मतलब ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के बहुत सारे एंशिएंट हिस्ट्री में। ठीक, pre historic, Indus valley, Vedic age, Mahajanapada, ये तमाम सारे टॉपिक है जो आपके लिए मोस्ट मोस्ट, ये तमाम सारे टॉपिक है जो आपके एंशिएंट हिस्ट्री के। लेकिन इतना पढ़ पाना संभव होता नहीं एग्जाम के टाइम में। तो रिवीजन में क्या रखना है? तो रिवीजन में आप रखोगे क्या? तो सबसे पहले कौन सा? तो मौर्य डायनेस्टी। और मौर्य डायनेस्टी आप रिवीजन में रखोगे। इसमें दो शासक हैं आपके, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक, और आपका कौन है? तो अशोका। चंद्रगुप्त मौर्य और दूसरा शासक कौन है? अशोका। तो ये दो शासकों को आपको रिवीजन में रखना। इसमें भी अगर आप फिल्टर करना चाहो तो अशोक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, ये आपको एंशिएंट हिस्ट्री का एक हो गया आपका मौर्य डायनेस्टी। दूसरी बात कर लेते हैं गुप्ता एम्पायर। गुप्ता पीरियड की अगर बात करोगे तो गुप्ता पीरियड में कम से कम आपको, मिनिमम आपको चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्ता, समुद्रगुप्ता, समुद्रगुप्त आपको करना है। एंड नेक्स्ट टॉपिक आपका क्या होगा? चंद्रगुप्ता टू, चंद्रगुप्ता सेकेंड के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये कम से कम आपको इतना आपको एंशिएंट हिस्ट्री के पोर्शन में कवर करना है। मतलब मौर्य और गुप्ता, ये दो डायनेस्टी आपको एंशिएंट हिस्ट्री में मिनिमम से मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं। इसके अलावा आप बुद्धिज्म, जैनिज्म भी कर लें, वो आपके लिए बेटर होगा। लेकिन दो टॉपिक तो आपको करके कम से कम जाना ही जाना है आपको, मौर्य और गुप्ता। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं कौन सी हिस्ट्री आ जाती है इसके बाद। इसके बाद आपकी शुरू हो जाती है मिडाइवल हिस्ट्री। मिडाइवल हिस्ट्री में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दिल्ली से। अभी साउथ इंडिया हम लोग बात नहीं करेंगे, अभी साउथ इंडिया मतलब बाद में बात करेंगे। दिल्ली सल्तनत में आप बात करोगे तो स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। वैसे मोस्टली आपको बात करें तो एक डायनेस्टी को अगर आप आउट कर दो तो बाकी ये सारी डायनेस्टी आपके तो काम की रहती रहती है। ठीक, इसमें भी स्लेव में आपका बलबन हो जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट में से, बलबन और कौन? इल्तुतमिश। तो खैर ये दोनों तो महत्वपूर्ण शासकों में से हो जाते हैं। इन दोनों फिल, फिल्टर करोगे तो आपका बलबन।
अब बात कर लेते हैं खिलजी डायनेस्टी में। तो खिलजी डायनेस्टी में आपका महत्वपूर्ण शासक कौन आता है? तो यहाँ पर आपको दिख रहा है खिलजी वंश में, तो ये जो पर्सन है यानी कौन, अलाउद्दीन खिलजी। अब इसका रियल नेम चर्चा करने की जरूरत नहीं है इन पर्सन का, ठीक, इन्हें आप जरूर पढ़ें, अलाउद्दीन खिलजी, इन्हें आप जरूर रिवाइज करें। ये आपके मोस्ट में से मोस्ट इंपॉर्टेंट शासक है, बलबन और अलाउद्दीन खिलजी, ये दिल्ली सल्तनत के दो इंपॉर्टेंट शासक हो गए, ठीक। स्लेव में आपको बलबन और यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी। और ये बात कर ले तुगलक डायनेस्टी में, तो तुगलक डायनेस्टी में कम से कम एमबीटी, मोहम्मद बिन तुगलक और कौन, तो एफएसटी यानी कौन, तो फिरोज शाह तुगलक। ये दो राजाओं के बारे में आपको जरूर पढ़ना चाहिए, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक। तो एक बार फिर से रिवाइज कर रहे हैं कि आपको दिल्ली सल्तनत में कितने लोग हो गए, तो दिल्ली सल्तनत में चार लोग, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। और इसमें भी फिल्टर करना चाहो तो अलाउद्दीन खिलजी और कौन, फिरोज शाह तुगलक। हालांकि इसमें फिल्टर करना ठीक नहीं होगा, आपको पहले बता रहा हूँ, चार राजा कम से कम करके जाओ, नहीं तो फिर क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन आपके रहते हैं, पंद्रह से बीस क्वेश्चन के आसपास रहते हैं, फिफ्टी से ट्वेंटी क्वेश्चन रहते हैं, तो सारा पोर्शन का इतना तो कवर करके जाओ कि आप आराम से बना लो। अब बात कर ले मुगल डायनेस्टी, तो मुगल डायनेस्टी में आपके लगभग सारे शासक महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन इसमें अगर फिल्टर करोगे तो इसमें आप फिल्टर करोगे अगर तो आपका हो जाता अकबर और कौन, औरंगजेब। ये दो शासक तो आपको कम से कम मिनिमम करके जाना ही जाना है। हालांकि बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां सारे इंपॉर्टेंट है, पहले फिर से रिवाइज करा रहा हूँ क्योंकि पूरी पूरी डायनेस्टी ये इंपॉर्टेंट है, पूरी की पूरी डायनेस्टी ये मुगलिया सल्तनत इंपॉर्टेंट है, ठीक। ये लेटर मुगल छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, इतना कम से कम आपका इंपॉर्टेंट तो है ही। लेकिन इसमें और बीच में है शेर शाह सूरी, यानी सूर डायनेस्टी बाद में है आपका, सूर डायनेस्टी भी बीच में है, सूर डायनेस्टी भी इसी में बीच में आपका एक टॉपिक है। तो इसमें अगर आप फिल्टर, बहुत फिल्टर करने की इच्छा है कि भाई नहीं बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहते हैं गुरुजी, सिर्फ उतना ही बताओ जितना कर लें, तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, इन्हें आप कंप्लीट करके जाओ अपने एग्जाम में, ठीक। ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट शासकों में से एक है। दूसरा आपका कौन है, औरंगजेब। औरंगजेब भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट शासकों में से एक है। तो हिस्ट्री में और अकबर और कौन हो गया, औरंगजेब, ये दो शासक आपके मुगल डायनेस्टी में। फिर से रिवाइज कर रहा हूं, अकबर और औरंगजेब। अब बात कर लेते हैं इसके बाद आखिरी जो हिस्ट्री होती है आपकी कौन सी, मॉडर्न हिस्ट्री। कि भाई मॉडर्न हिस्ट्री तो इसका कोई और छोर नहीं है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके मॉडर्न हिस्ट्री से ही आते हैं, लेकिन आते थे, दो साल में पूरा पैटर्न ही बदला हुआ है, कुछ भी दे दिया जा रहा है, कहीं भी किसी भी पोर्शन को कहा जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, तो हर एक पोर्शन से आपके सवाल रहते हैं। लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री में अगर फिल्ट्रेशन थियरी यहाँ पर लगाओगे तो आपको यूरोपियन अराइवल एक पॉइंट हो गया, दूसरा आपका रिवोल्ट ऑफ 1857 आपका ये हो गया, तीसरा आपका हो गया गांधीयन एरा, गांधी युग हो गया, और चौथा पॉइंट आपका हो जाता है सोशल रिफॉर्म, पांचवा पॉइंट आपका क्रांतिकारी। मतलब आपको मॉडर्न हिस्ट्री में कम से कम फाइव चैप्टर आपको कंप्लीट करना, फाइव एरा।
देखो अभी टाइम आपके पास बहुत है, ठीक, बढ़िया टाइम है आपके पास, तो अभी से अगर लग जाओगे तो आराम से पोर्शन बड़े प्यार से कर लोगे, ठीक, बहुत आराम से कर लोगे। मतलब यूरोपियन अराइवल्स कैसे कैसे यूरोपीय भारत में आए, ये आपका पहला वास्को डिगामा कैसे आया, कौन से जहाज से आया, क्या क्या किया, पूरा डीएनए कर जाओ इनका। दूसरी बातें कर लेते हैं, आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कारण क्या था, विद्रोह का परिणाम क्या हुआ, विथ कॉन्सेप्ट, जैसे आपको क्लासेस में पढ़ाया जाता है, जैसे मैं समझाता हूँ ठीक उसी तरह के, ठीक है, वही फॉर्मूला अपना करके आपको ये पूरा पढ़ना है। और बात कर लें तो इन बाबा जी को आपको छोड़ना ही नहीं, गांधी जी के, गांधी जी की, गांधी जी के जीवनी पढ़ो ना पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है। गांधी जी के क्या पढ़ना है तो आपको मूवमेंट आपको गांधी जी के जरूर पढ़ने हैं। और गांधी जी के मूवमेंट्स में बहुत सारे मूवमेंट्स आपको देखना, जैसे आपका तीन मूवमेंट से सवाल आपका रहता ही रहता है, कैसे भी करके तीन मूवमेंट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट मूवमेंट होता है। पहला तो non cooperation, non cooperation movement, एक तो आपका ये हो जाता है, ठीक, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। और दूसरा हो जाता है क्या, तो civil disobedience movement, civil disobedience movement movement. और तीसरा पॉइंट क्या हो जाता है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। और चौथा क्या हो जाता है, क्विट इंडिया मूवमेंट। इन तीन को अगर आप कर लिए तो आपको हंड्रेड परसेंट एक से दो क्वेश्चन आपको मिल जाता है, लगभग मान के चलो, ठीक, हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता, लगभग संभावना, क्योंकि संभावना के आधार पे ही, प्रेडिक्शन के आधार पे ही हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एरिया को बता रहे हैं। तो ये तीन जो आंदोलन गांधी जी के बड़े बड़े आंदोलन, छोटे तो बहुत है, चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद, वो सब भरे पड़े हैं, लेकिन ये तीन आंदोलन गांधी जी के सबसे महत्वपूर्ण है जिसे आपको फोकस करना है, कम से कम में आपको करना है। तो गांधी के सारे आंदोलन, ये तीन आंदोलन आपके जरूर हो जाते हैं। इसके बाद आपके डिफेंस के इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ये पोर्शन आपका सबसे महत्वपूर्ण होता है, क्रांतिकारी आंदोलन। जैसे आपका एच आर ए, इसमें अगर फिल्टर करोगे तो H R A, H S R A, H S R A, ठीक, ये दो पोर्शन आपको यहाँ पे कवर करना है। इसके अलावा बात करें तो सुभाष चंद्र बोस के बारे में पढ़ना है, सुभाष चंद्र बोस के बारे में भी आपको जानकारी लेना है। तो ये पोर्शन आपको कवर करना है रिवोल्यूशनरी, ठीक है ना। और पढ़ना चाहो तो श्याम जी कृष्ण वर्मा, अनुशीलन समिति, ठीक, गदर पार्टी, इन सबको आप कवर कर सकते हो रिवोल्यूशनरी। लेकिन ये यहाँ से एक सवाल आपके एग्जाम में डिफेंस में जरूर रहता है। एंड आखिरी पोर्शन जो आपकी बातें कर लें, सोशल रिफॉर्म होता है, जहां से आपके एग्जाम में सवाल रहने ही रहने हैं। और सोशल रिफॉर्म में अगर फिल्टर करोगे तो तीन बड़े बड़े नाम, मुझे नहीं लगता इनका नाम लिखने की जरूरत है, फिर भी आप लोग लिख दें। स्वामी विवेकानंद जी, स्वामी विवेकानंद जी है, विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी हैं। और ये कौन है, राजा राम मोहन रॉय जी हैं, राजा राम मोहन रॉय। और ये कौन है, तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, स्वामी दयानंद, दयानंद सरस्वती जी हैं।
स्वामी दयानंद सरस्वती। ये तीन बड़े बड़े सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनकारी हैं जिनके बारे में आपको बेहतरीन तरीके से, जानदार शानदार तरीके से तैयार करना है। स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन रॉय और कौन, तो दयानंद सरस्वती। ये तीन नाम बड़े बड़े हैं जो आपको प्रिपेयर करना ही करना है। तो इन तीन नामों को कम से कम आप बेशक थोड़े समय के लिए छोड़ दो, और आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा करने का तो ज्योतिबा फूले जी को भी कर लो। बाकी छोटे मोटे नौदा उलेमा ये सब छोड़ दो, ये सब मतलब देखो छोड़ना तो नहीं है, बट अगर आपके पास समय का अभाव है तो इन तीन तीन महान जो है बड़े बड़े जो है सामाजिक सुधार आंदोलनकारी हैं, इन्हें आपको कवर करना है। अब बात कर लेते हैं हिस्ट्री में दक्षिण भारत में क्या करोगे भाई, तो दक्षिण भारत में आपके ज़्यादा सवाल होते नहीं है हिस्ट्री में, गिने चुने सवाल होते हैं, कभी आ गया कभी नहीं आया, ये भी समस्या होती है। लेकिन आप मोस्टली देखोगे जो साउथ इंडिया में या तो आपका मराठा एम्पायर से होता है या फिर आपका विजयनगर एम्पायर से होता है, ठीक है, दो पोर्शन से आपके सवाल रहते हैं। हालांकि चोल चालुक्य बहुत सारे हैं, तो चोल में एक ही नटराज वाला पूछा था, जैसे अभी जो एग्जाम हुआ नटराज वाला क्वेश्चन था, तो इस तरह से सवाल रहते हैं। तो विजयनगर और मराठा ये दो एम्पायर यहाँ पर कवर कर लेना। अब देखो इसमें कहोगे सर आपने तो बहुत सारे नाम बना दिए, तो मॉडर्न हिस्ट्री में थोड़ा सा आपको ज़्यादा वर्क करना पड़ता है क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का एरिया बहुत ब्रॉड है, मिडवल मिडवल हिस्ट्री का एरिया थोड़ा कम है, एंशिएंट हिस्ट्री का भी थोड़ा सा ज़्यादा ही है, लेकिन एंशिएंट हिस्ट्री में हमने आपको फिल्टर कर दिया, अशोका, समुद्रगुप्त कर दिया, ठीक। और जो आपके मिडवल हिस्ट्री में अलाउद्दीन खिलजी आपका करना है, बलबन करना है, और इधर आ जाना आपका फिरोज शाह तुगलक, और इधर आ जाओगे अकबर और औरंगजेब। तो ये सारे आपको कवर करना है। तो एक बार सारे, तो आज का सेशन हम लोग यहीं पे समाप्त करेंगे और उम्मीद करेंगे इस वीडियो से सारे बच्चों को लाभ हुआ होगा और लाभ होगा भी, ठीक, क्योंकि ये मोस्ट मोस्ट एरिया माने जाते हैं हिस्ट्री के, जहां से आपके सवाल लेते हैं। फिर से मैं बता रहा हूँ, हिस्ट्री में पढ़ना आपको पूरा पड़ता है, एक सिस्टमेटिक वे से पूरा पढ़ो, लेकिन अगर आपके पास समय का अभाव है तो ये फॉर्मूला आपको अपना करके कम से कम बढ़िया नंबर आपको हिस्ट्री में लाना है कि थोड़ा ठीक रहे, रिस्पेक्टेबल रहे, ताकि आप आराम से एग्जाम को क्वालिफाई कर जाओ। जो बच्चे सोचते हैं कि हमारा हिस्ट्री में सिर्फ मुझे उतना ही चाहिए जिससे मेरा काम चल जाए, तो उन बच्चों के लिए फॉर्मूला काफ़ी बेहतरीन साबित होगा। तो आज, आज का सेशन हम लोग यहीं पे रखेंगे। क्लास कैसी रही सारे बच्चे जरूर बताना। मैं अमरेंद्र श्रीवास्तव आज यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।